नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले अप्रेलमेंट में जो भी most important notifications थी updates थी तो उनके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे अगर आभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इगनो से लेटेट क कोई भी नई notification या नई update आती है तो सबसे पहले आपके पास उसका notification पहुंच जाए तो वीडियो सुरू करते हैं वीडियो पूरी जरूर देखिए सबसे पहले है नई डेट सीट रिलीज की जा चुके जून 2019 के एक्जाम के लिए जैसे कि इसका इंज़दा सबके सब अच् अगर अभी तक आपने नई डेट सीट डाउनलोड नहीं की है तो नीचे description में लिंक है उसके आप क्लिक करेंगे तो आपको डेट सीट की वीडियो मिल जाएगी और फिर वहां पर से आप फिर वहां उसका लिंक भी देख पाएंगे उसके बाद दूसरी की बात करें तो है अगर आप इनकी इगनु ने नई mobile app launch किये अपने इगनु के सभी स्ट्ट्वेंट्स के लिए इससे पहले आप जानते हैं कि इस्टेडी मेटरियल के लिए आपका स्टेडी मेटरियल डाउनलोड करने के लिए इगनु ने एक mobile app launch की थी और आप एक नई मोबाइल एप लॉंच किये जिसमें आप री रेजिस्ट्रेशन का लिंक देख पाएंगे अपना स्टेडी मेटरिल स्टेटस देख पाएंगे अपना हॉल टिकट देख पाएंगे और अपने जो भी जितनी भी नैसेसरी चीजे होती है जो आप वेब साइट से अब तक चेक क स्टेडी मेटरिल स्टेटस उपडेट नहीं किया गया ता लेकिन अब बोधलिक मेटरी स्टेटस अप्रेमिनत में अपडेट कर दिया घया है तो उसको जरूर देखे अपना स्टाडी मेटरिल स्टेटस और साहंत में हर 10 दिन के बाद, हर 15 दिन के बाद भी अपना study material status regularly check करें क्योंकि उसमें रगातार update किया जाता है और delivery date भी उसमें जल्दी ही आ जाएगी तो उसके बाद fourth की बात करें तो assignment summation की last date, assignment summation लखी last date जो है वो 15 मई है यानि कि वो काफी करीब आ गई है 15 दिन बाद ही है जैसे कि आप जानते हैं कि वैसे normal जो date होती है वो 31 मार्च होती है assignment summation की लेकिन assignment summation की last date extend करके उसको 15 मई 2019 कर दिया गया था तो अपना assignment summation जरूर करें उसके बाद fifth जो है वो है campus placement के उपपर इसके उपपर मैंने कुछ दिनों पहले वीडियो भी बनाई थी कि campus placement इगनू अर्गनाइज कर रहा है access bank के लिए तो उसमें अगर आप जाना चाते हैं तो जरूर चाहें उसका सारा description और उसमें क्या क्या requirement है और जो notification है उसको अगर आप पढ़ना चाते हैं तो डिस्क्रेशन में जो वीडियो है उसको जरूर चेक करें और फिर भाँपर से आप उसको भी डाउनलोड कर पाएंगे जो notification है तो इस वीडियो में हमने 5 important notifications के बारे में बात की वीडियो अगर आपको पसंद तो वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादे से जादा बाकी तेकनक ले बहुत बहुत धन्यवाद